सिया राम मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं आपको सुंदरकांड की चौपाइयां अर्थ सहित सुनाने जा रही हूँ। सुनिए, भाग करके मैं डालूंगी, एक भाग दो भाग, तो उसको उसके सुंदरकांड का आनंद लीजिए आप सब लोग। जामवंत के बचन सुहाए, सुने हनुमंत हृदय अति भाए। तब लगे मोय परखे तुम भाई, सही दुख कंद मूल फल खाई। जामवान के सुंदर वचन सुनकर हनुमान जी हृदय को बहुत ही भाए। वे बोले, हे भाई, तुम लोग दुख सहकर कंद मूल फल खाकर तब तक मेरी राह देखना। हे जब लगे आवो सीता ही देखी, होई काज मोय हर्ष विशेषी। ये कही नाई सब को माथा, चले हर से ही धरे रघुनाथा। जब तक मैं सीता जी को देखकर लौट ना आऊं, कौन बोल रहे हैं? हनुमान जी बोल रहे हैं कि जब तक मैं सीता जी को देखकर लौट ना आऊं, काम अवश्य होगा, क्योंकि मुझे बहुत ही हर्ष हो रहा है, मतलब खुशी हो रही है। यह कहकर और सबको मस्तक नवाकर तथा हृदय में श्री रघुनाथ जी को यानी कि राम जी को धारण करके हनुमान जी हर्षित होकर चले। सिंधु तीर एक भूधर सुंदर, कौतुक कूद चढ़े उता ऊपर। बारे बार रघु वीर संभारी, तरके पवन तने बल भारी। समुद्र के तीर पर एक सुंदर पर्वत था। हनुमान जी खेल से ही अनायास हो गए, हो कूद कर उसके ऊपर जा चढ़े और <coughs> जा चढ़े और बार बार श्री रघुवीर का स्मरण करके, यानी कि उनको राम जी को याद कर करके अत्यंत बलवान हनुमान जी ऊपर से बड़े वेग से उछले, यानी कि कूदे। जय गिरि चरण दे हनुमंता, हनुमंता चले उसगा पाताल तुरंता, जेमे अमोघ रघुपति करे बाना, तेहि एहि भांति चले हनुमाना। जिस पर पर्वत पर हनुमान जी पैर रखकर चले, जिस पर वे उछले वह तुरंत ही पाताल में धंस गया, यानी पाताल में ही घुस गया। जैसे श्री रघुनाथ जी का अमोघ बाण चलता है, उसी तरह हनुमान जी चले। जल निधि रघुपति दूत बिचारी, ते मैनाक हो श्रम हारी। समुद्र ने उन्हें श्री रघुनाथ जी का दूत समझकर मैनाक पर्वत से कहा, हे मैनाक, तू इनकी थकावट दूर करने वाली हो, अर्थात अपने ऊपर इन्हें विश्राम दे। हनुमान ते परिसा कर पुन कीन प्रणाम, राम काज कीने बिनु मोह कहाँ विश्राम। हनुमान जी बोल रहे हैं कि मैं कहाँ आराम कर सकता हूँ जब तक मेरा काम ना हो जाए। हनुमान जी ने उसे हाथ से छू दिया, फिर प्रणाम करके कहा, भाई श्री रामचंद्र जी का काम किए बिना मुझे विश्राम कहाँ। जय सिया राम। अगर आपको मेरा पढ़ना अर्थ सहित Sunderkand अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। जय सिया राम मेरे प्यारे बहन भाइयों।